PG का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में समझ लेते हैं। PG के कई मतलब निकल सकते हैं अलग अलग सेंसेस में। सबसे पहले अगर PG की बात करें तो पेरेंटल गाइडेंस को PG कहा जाता है, यानी कि जो माता पिता हमें गाइड करते हैं कि कैसे बच्चे को चलना चाहिए उसको PG कहते हैं। इसके बाद जो है PG Paying guest को कहा जाता है, यानी कि जैसे हम किसी दूसरे के घर में जाकर रहते हैं और उसे वहाँ पर रहने खाने के लिए जो पैसे देते हैं, यानी कि पैसे देकर हम किसी के घर में रहते हैं, या कोई आजकल जैसे प्रोफेशनल PG होते हैं, यानी कि कुछ लोग एक बिल्डिंग को PG बना देते हैं, यानी कि पेइंग गेस्ट बना देते हैं, तो वहाँ पर और लोग आकर पैसे देकर वहाँ रह सकते हैं। तो ऐसी जो बिल्डिंग या ऐसी जो सुविधा होती है उसको PG कहते हैं। और PG का मतलब पेइंग गेस्ट होता है, यानी कि पैसे देने वाला गेस्ट। इसके बाद PG पोस्ट ग्रेजुएट भी होता है, यानी कि जैसे बीए जो जिसने की बीए के बाद जो एमए करता है, एमए करने वाले, एमएससी करने वाले को हम पोस्ट ग्रेजुएट कहते हैं। हिंदी में इसे स्नातकोत्तर कहा जाता है, यानी कि ग्रेजुएशन को या ग्रेजुएट को हम स्नातक कहेंगे और जो पोस्ट ग्रेजुएट है उसे स्नातकोत्तर कहा जाता है। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।